वो मैं आपका फेवरेट चेयर सर फिर से आपकी सेवा में हाजिर हूँ। सभी प्यारे विद्यार्थियों को प्यार भरा नमस्कार। ठीक है, चलिए तो अब हम आज के सेशन में क्या बात करेंगे बेटा। पिछले तीन सेशन आपके ज़बरदस्त, शानदार, मज़ेदार बिल्कुल चले थे। किसके ऊपर? बॉन्डिंग पैरामीटर्स के ऊपर, that is bond angle, bond length और बॉन्ड एनर्जी। और जितने एक तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं बेटा, इसके बाहर जाने का कोई चांस ही नहीं है। हर क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया था, ठीक है ना। लगभग हमने ढाई घंटे तक इस सेशन को हमने करा है इन तीनों पैरामीटर्स को, ठीक है ना। तो I think ढाई घंटे तो मोर देन इनफ है बेटा, इतना तो कोई भी नहीं बताता होगा। अब हम आज के सेशन बेटा मैंने होमवर्क दिया था, किसको बात करेंगे, डाइपोल मोमेंट की, ठीक है। तो in today's session we'll talk about dipole moment, ठीक है ना। क्या होता है अगर हम दो चार्जेस को बेटा, इसलिए मैंने आपको होमवर्क दिया था कि थोड़ा सा पढ़ के आइएगा। अगर आप दो चार्जेस को फिजिक्स में आपको पढ़ते हो डाइपोल डाइपोल, ठीक है ना, तो अगर हम डाई का मतलब ही है दो और पोल मतलब क्या आपका खंबे, खंबे नहीं बेटा, है ना, यहाँ पर है आपका चार्जेस के टर्म्स में बात करें तो अगर हम दो चार्जेस को एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर रखते हैं बेटा, ठीक है ना, उस अरेंजमेंट को ही हम बुलाते हैं क्या बेटा, डाइपोल। तो सबसे पहले अगर आप नो डेफिनेशन लिखना चाहते हो तो जल्दी से लिख लीजिए बेटा। If two equal and opposite charges, ये कंडीशन फिक्स है बेटा ना, इक्वल एंड अपोजिट होना चाहिए। If two equal and opposite charges are placed very close to each other, very close to each other, then arrangement is called a dipole. If two equal and opposite charges are placed very close to each other, है ना, ऐसा ज़्यादा दूर नहीं बेटा कि आपने उठा के इनफाइनाइट एक को कानपुर में रख दिया और एक को लखनऊ में रख दिया। हमें पता है बेटा जब हम चार्जेस की बात कर रहे हैं तो चार्ज किस ऑर्डर का होता है। अगर मैं एसआई यूनिट बोलूँ तो one fundamental unit of charge is one point six into ten power minus nineteen coulomb, ठीक है ना। और जिसे हम लोग, जिसे हम लोग ठीक है ना ई एस यू में बोलें तो four point eight into ten power minus ten जो आपका इलेक्ट्रोस्टैट ई एस यू होता है, इलेक्ट्रोस्टैट यूनिट मतलब एम के एस यूनिट। तो इतने लो ऑर्डर का है बेटा, तो डिस्टेंस भी उसी लो ऑर्डर की होगी, एंगस्ट्रॉम वगैरह की होंगी, क्योंकि एक्चुअली हमारे तो बॉन्ड लेंथ, हमने इसलिए पहले बॉन्ड लेंथ वगैरह को समझा है बेटा, तो आपको पता है बॉन्ड लेंथ आपकी एंगस्ट्रॉम की रेंज की ही आती है, रेडियस वगैरह। तो एंगस्ट्रॉम मतलब ten power minus ten metre के ऑर्डर का। तो अब ten power minus ten metre को तो मुझे दिखाना भी पॉसिबल नहीं है बेटा, उंगली से भी अगर मैंने इतना भी करा तो ये कम से कम पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा बेटा, है ना। पाँच सेंटीमीटर मतलब पॉइंट जीरो फाइव मीटर, और मैं आपसे बात कर रहा हूँ point zero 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 one, point के बाद नौ जीरो फिर वन, तब जाके उतना मीटर। तो मेरे लिए दिखाना भी पॉसिबल नहीं है, इसलिए पहली चीज़ ध्यान रखना, वेरी क्लोज वर्ड का मीनिंग है यहाँ पर, ठीक है ना। तो जल्दी से फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ डेफिनेशन, अगर नहीं लिखी हो। If two equal and opposite charges are placed very close to each other, then this arrangement is called है क्या आपका बेटा, डाइपोल। इस अरेंजमेंट को हम डाइपोल बुलाते हैं, ठीक है ना। हमने दो चार्जेस, एक प्लस से मान लीजिए, है ना, और एक है माइनस। फिजिक्स के टर्म्स में बताऊँ, एक में प्लस क्यू चार्ज है बेटा, एक में माइनस क्यू चार्ज है, और उनको हमने डी डिस्टेंस पर सेपरेट करके रखा हुआ है। अब दिखाने के लिए तो मैंने अभी बोल दिया ना, बड़ा दिख रहा है आपको, ये तो लगभग आपका 15 सेंटीमीटर का दिखा दिया मैंने, क्या है कि स्केल जितना, ठीक, बट एक्चुअली इतना नहीं होना चाहिए, बस समझाने के लिए बेटा इस अरेंजमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, डाइपोल, ठीक है ना। ठीक, आगे लिखना बेटा, it is a vector quantity, it is a vector quantity, ठीक है ना। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है बेटा, denoted by mu, it is a vector quantity denoted by mu, इसे म्यू से डिफाइन करते हैं बेटा। And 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 it is given by, and it is given by product of, product of, है ना, product of charge into separation between them. It is given by magnitude of product and separation between them. ये इन दोनों का प्रोडक्ट होता है बेटा, अगर आपको इसमें डेफिनेशन लिखना है, बट बी केयरफुल, प्रोडक्ट में है ना प्लस क्यू माइनस क्यू हमें मैग्नीट्यूड चाहिए, क्योंकि ये होपफुली आप में से मुझे उम्मीद है बेटा आप इतने तो महान नहीं होगे, इतनी गड़बड़ियाँ तो नहीं करते होगे कि अगर आपसे कोई पूछे कि प्लस टू कुलाम और माइनस टू कुलाम में क्या बड़ा होता है। मैं जब ऑफलाइन में बच्चों से पूछता हूँ बेटा तो कई महान आत्माएँ होती हैं जो मैथमेटिकली बोल देती हैं सर प्लस टू कुलाम बड़ा है। तो मुझे उम्मीद है इतनी महानता आप में से तो कोई नहीं करता होगा बेटा, ना, ठीक है, इतना मुझे पूरी उम्मीद है आपसे बेटा। प्लस टू कुलाम और माइनस टू कुलाम दोनों न्यूमेरिकली सेम है बेटा। It is the nature of charge कि एक आपका पॉजिटिव चार्ज दो तरह का होता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी, तो इसीलिए हमें केवल मैग्नीट्यूड लेना है चार्ज का। आप चाहो तो भले मैं मॉड क्यू लगा ही दे रहा हूँ, नहीं तो कोई नेगेटिव ले ले। ये इसका फॉर्मूला है बेटा, है ना। डायपोल की डेफिनेशन, डायपोल का मैथमेटिकली फॉर्मूला, हमें मैथमेटिकली अगर, क्योंकि हमें कैलकुलेशन की भी ज़रूरत पड़ती है बेटा, इससे निकालते हैं बेटा। अब अगर यूनिट की बात करें बेटा, अगर आप इसकी यूनिट की बात करोगे, है ना, ये सब चीज़ें आपसे डेफिनेटली बेसिक लेवल के क्वेश्चन में एक्सरसाइज में तो शामिल होंगे बेटा, एक्सरसाइज में, डीपीपी में, जेई में नहीं आएँगे, इतना यूनिट यूनिट तो नहीं पूछेगा। तो अगर हम इसकी एसआई यूनिट की बात करें बेटा, तो एसआई यूनिट चार्ज की गुलाम इंटू डिस्टेंस की क्या बेटा, मीटर। बट अगर मैं इसकी सीजीएस यूनिट की बात करूं तो चार्ज की जगह ईएसयू हो जाएगा बेटा, गुलाम की जगह, और इसकी जगह क्या हो जाएगा बेटा, सेंटीमीटर। और तीसरी इसकी एक और यूनिट है बेटा, जिस साइंटिस्ट ने इसे डिस्कवर करा था, कुलाम और इसके बीच में आपको रिलेशन पता होगा बेटा, जो हम वन फंडामेंटल यूनिट वन ई बोलते हैं। वन ई की वैल्यू बेटा कुलाम में बोलेंगे तो one point six into ten power minus nineteen coulomb होता है। ई एस यू में अगर मैं बोलता हूँ तो it is four point eight into ten power minus ten E S U. मतलब अगर मैं वन कुलाम बोलूँ बेटा, इनडायरेक्टली दोनों को इक्वेट कर दूँ तो I can say one coulomb is nothing but three into ten की पावर नाइन ई एस यू, है ना। मुझे उम्मीद है आप में से कई बच्चों को ये ई एस यू शायद पता नहीं होगा बेटा, बट यहाँ के क्वेश्चंस के लिए आपको पता होना ज़रूरी है, ध्यान रखना ज़रूरी है, ठीक है। और यहाँ के लिए बात कर रहे हैं बेटा, तो हमारे लिए एक जो कॉमन यूनिट है जो सबसे ज़्यादा यूज़ करेंगे, that is debye.
डिबाई, जिसे हम किससे डिनोट करते हैं बेटा, डी से। यहाँ के लिए जो मोस्ट कॉमन यूनिट है दैट इज डिबाई, जिसे आप डी से डिनोट करोगे बेटा। और वन डिबाई इक्वल्स टू, अब ये वैल्यू हमें ध्यान रखना जरूरी है क्योंकि हमारे क्वेश्चंस में ज़्यादातर क-, क-, वो डिबाई से दे सकता है। One debye is equals to ten power minus eighteen E S U into centimetre, ये हमें याद रखना जरूरी है। One debye is equals to ten power minus eighteen, ठीक है ना, ई एस यू सेंटीमीटर। और अगर मैं इसे कूलाम मीटर में लिखना चाहूँ बेटा तो ई एस यू की जगह मैं लिख दूंगा वन अपॉन, है ना, वन ई एस यू को कूलाम में क्या लिख दूंगा, इसको डिवाइड कर दूंगा बेटा थ्री इंटू टेन की पावर नाइन से, और वन सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए वन बाई हंड्रेड से, तो नाइन ये और हंड्रेड मतलब टेन की पावर टू, इलेवन हो गया बेटा, टेन की power minus twenty nine, one by three, और वन बाई थ्री को क्या लिख सकता हूँ बेटा, थ्री पॉइंट थ्री थ्री, तो it is three point three three into ten power minus thirty, ठीक है, it is three point three three into ten की पावर कितना बेटा, माइनस थर्टी कूलाम इंटू मीटर, ठीक है। ये आपको याद रखना जरूरी है बेटा, ठीक। बॉक्स वाली चीज़ें तो कंपलसरी है बेटा, क्योंकि कॉमनली यूनिट हमें डिबाई मिलने वाली है। हमारी हमारी बात समझ में बेटा। अब इसका यूज़ क्या है बेटा, तो ये भी लिख लीजिए बेटा, it is use to, it is use to measure the polarity of bond, it is use to measure the polarity of bond. कई बॉन्ड पोलर है कि नहीं, इसको ढूंढने यूज़ करने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं बेटा। It is use to measure polarity of bond which is arise due to electronegativity difference between two bonded atom. अगर हमारे पास है ना डाइपोल, हमने बोला ही इसलिए बेटा, हमारे पास दो बॉन्डेड एटम्स हैं जो कोवालेंट बॉन्ड से जुड़े हुए हैं बेटा, ठीक है ना। अभी ये तब सब चीज़ें जो चल रही हैं बेटा वो कोवालेंट कंपाउंड्स के लिए ही चल रही हैं आपकी, है ना, क्योंकि आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन कैसे होता है ये तो हमने फर्स्ट सेशन में देख लिया था। उसके बाद अब आयनिक बॉन्ड आपका एट द एंड में फेजान्स रूल वगैरह, सॉल्युबिलिटी वगैरह, बस ये आखिरी पार्ट है, ठीक है ना। अदरवाइज ये सब थ्योरीज जितनी भी चल रही हैं सब कोवालेंट बॉन्ड से रिलेटेड है। तो अगर हमारे पास ए और बी के बीच में कोवालेंट बॉन्ड है बेटा, ऑब्वियसली इस बॉन्ड में कुछ ना कुछ क्या होगा, पोलरिटी अराइज होगी अगर ए और बी में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है। मान लीजिए बी आपका मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ऑब्वियसली इसके ऊपर कुछ नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा और ए के ऊपर क्या डेवलप हो जाएगा बेटा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। और डिस्टेंस मतलब वही जो हमने बॉन्ड लेंथ में लास्ट सेशन में ही समझी थी बेटा। तो अगर मैं इनको मल्टीप्लाई कर दूं तो मैं इस बॉन्ड का क्या निकाल सकता हूँ बेटा, डाइपोल मोमेंट, ठीक है ना। और उससे मैं परसेंट आयनिक कैरेक्टर बता सकता हूँ, जो अभी मैं एप्लीकेशन ऑफ डाइपोल मोमेंट में आपको समझाने जा भी रहा हूँ। पहले हम डाइपोल को ढंग से समझ लें, ठीक है ना। तो it is use to measure the, क्या आपका, it is use to measure the polarity of a bond which is arise due to electronegativity difference between two bonded atoms, ठीक है ना। अब लिखिए बेटा two types of, two types of, है ना, two types of dipole moment, two types of moments. हमारे पास दो तरह के मोमेंट है बेटा। पहला होता है बॉन्ड मोमेंट और दूसरा होता है लोन पेयर मोमेंट बेटा। First one is bond moment, है ना, बाई जो है ना, अब मीनिंग क्या है बेटा, तो bond moment is dipole moment of an individual bond. Bond moment का मतलब भी है it is the dipole moment of an individual bond. मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, बस इतना लिख लिया। मतलब जैसे अगर हम बात करें बेटा सी एच फोर में, तो सी एच फोर में तो चार सी एच बॉन्ड है बेटा, तो कंपाउंड के लिए तो टोटल हम बात करेंगे डाइपोल मोमेंट की, बट अगर अलग से सी एच बॉन्ड का बोले तो उसके लिए वर्ड यूज होगा क्या बेटा, बॉन्ड मोमेंट, ठीक है ना। तो इसमें लिखना बेटा it is a vector quantity, it is a vector quantity and represented by an arrow, represented by an arrow, ठीक है ना, पॉइंटिंग फ्रॉम, पॉइंटिंग फ्रॉम, इस तरह से एरो से शो करते हो बेटा, ठीक है ना। और इस एरो में ऐसी डंडी भी बनी होती पीछे। It is, it is a vector quantity and represented by an arrow pointing from less electronegative to more electronegative atom, है ना। मतलब pointing from less electronegative atom to more electronegative atom, indirectly I can say pointing from negative charge to, sorry, positive charge to किसकी तरफ बेटा, नेगेटिव चार्ज। इसको अनडू करें, ठीक है ना, पॉजिटिव चार्ज टू, सॉरी क्या कर दिया मैंने, पॉजिटिव चार्ज टू क्या बेटा, नेगेटिव चार्ज, ठीक है ना। लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव के ऊपर ऑब्वियसली आपका पॉजिटिव चार्ज आएगा और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के ऊपर आएगा क्या, नेगेटिव चार्ज। तो डाइपोल मोमेंट तो बेटा पूरे कंपाउंड के लिए बात करते हैं ना, बॉन्ड मोमेंट उस कंपाउंड में अगर एक इंडिविजुअल बॉन्ड का मोमेंट बोले तो हो सकता है बेटा एक कम, एक मॉलिक्यूल जो हो बेटा उसमें हर बॉन्ड का कुछ ना कुछ मोमेंट हो, बट नेट उसका डाइपोल मोमेंट कितना हो जाए बेटा, जीरो, ठीक है ना। आ रही मेरे बात समझ में, ठीक है। चलिए तो इसी में नीचे नोट भी कर लेना बेटा, ठीक है ना। For a polyatomic molecule, for a polyatomic molecule the net dipole moment is equal to the vector sum of bond moments. For a polyatomic molecule net sum is equal to vector sum of all bond moments. अगर कोई पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल है बेटा तो जो नेट डाइपोल मोमेंट होगा वो वेक्टर सम होगा। अब कैसे निकालते हैं वेक्टर सम बेटा, उस पर बता रहा हूँ, पहले मैं दोनों टाइप्स का मोमेंट बता दूं बेटा। सेकंड है बेटा लोन पेयर मोमेंट, ठीक है ना। सेकंड है लोन पेयर मोमेंट। अब लोन पेयर मोमेंट में लिख लेना बेटा, फर्स्ट इसमें दो कहानियां हैं। इफ अगर लोन पेयर आपका प्योर एस या प्योर पी ऑर्बिटल में है बेटा तो फिर वो पूरी तरह से एक न्यूक्लियस के अंदर है और एक न्यूक्लियस के मतलब एक ही के इन्फ्लुएंस में है, तो उसका कोई भी कंट्रीब्यूशन होने वाला नहीं है। बट अगर वो किसी हाइब्रिड ऑर्बिटल में है बेटा, तो हाइब्रिड ऑर्बिटल में है तो फिर उसका कंट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि हाइब्रिड ऑर्बिटल है ना। अब आप बोलोगे सर ऐसा क्यों हुआ, हाइब्रिडाइजेशन भी तो सेंट्रल एटम का है, ये डाउट हो सकता है किसी बच्चे के माइंड में आया हो। जैसे एन एच थ्री है तो एन एच थ्री में हाइब्रिडाइजेशन तो नाइट्रोजन का ही है ना, तो वो जो S P three hybridise orbital है वो भी नाइट्रोजन का है। और पी एच थ्री में तो एन एच थ्री का जो लोन पेयर है बेटा, ये ऑलरेडी मैं ड्रैगोस रूल में समझा चुका हूँ, एन एच थ्री का जो लोन पेयर है वो S P three hybridise orbital में, इसी वजह से वो बड़ी आसानी से डोनेट भी करता है। बट पी एच थ्री का जो लोन पेयर है बेटा वो प्योर एस ऑर्बिटल में, इसलिए पी एच थ्री डोनेट नहीं करता है, ड्रैगोस रूल से उसमें कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं है।
तो अब मैं ये कह रहा हूँ कि अगर वो लोन पेयर प्योर एस या प्योर पी ऑर्बिटल में है तो वो डोनेट नहीं होगा बेटा, और हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल में मतलब उसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, डोनेट से मतलब कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा बेटा। बट हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल में तो होगा कंट्रीब्यूशन। तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ऐसा क्यों, हाइब्रिडाइजेशन भी तो सेंट्रल एटम का ही है, तो वो लोन पेयर भी सेंट्रल एटम का ही है, अगर प्योर में है तो हम काउंट कर रहे हैं, हाइब्रिडाइज में तो नहीं कर रहे हैं, ऐसा क्यों? तो आपको पता होना चाहिए बेटा इसका लॉजिक क्या है। इसका लॉजिक है बेटा, हाइब्रिडाइज जब आपने वर्ड यूज वर्ड यूज़ कर रहा है हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल, मतलब आपने उन ऑर्बिटल्स को एक पर्टिकुलर एंगल पर रख दिया है बेटा, और एंगल पे रखा है तो फिर उसका कुछ ना कुछ तो मोमेंट आ गया है आपके पास, ठीक है ना। बट प्योर एस या प्योर पी ऑर्बिटल में है तो वो अपना मस्ती से जैसा है वैसा ही पड़ा रहेगा बेटा। तो ये है हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल, तो एक फिक्स डिस्टेंस पर आ चुके हैं बेटा, आ चुके हैं तो उसका कुछ ना कुछ तो कंट्रीब्यूशन अब हमारे पास आ जाएगा। इसलिए इसमें दो पॉइंट से बेटा लिखना, if the lone pair is present in pure S और pure P orbital, if the lone pair is present in pure S और प्योर पी ऑर्बिटल, अगर है ना, पहला पॉइंट यही है, अगर वो प्योर एस या प्योर पी ऑर्बिटल में है बेटा, अगर वो प्योर एस या प्योर पी ऑर्बिटल में है तो सीधे सीधे हमारा जवाब है बेटा, ठीक है ना, there is no contribution to the dipole moment due to symmetrical distribution, है ना। मेन रीजन है आपका symmetrical distribution, due to symmetrical distribution, ठीक है ना। अब what is the meaning of symmetrical distribution? S में होगा बेटा तो इस तरह से गोल होगा, पी में होगा तो आपका इस तरह से होगा। बट बट अब दूसरा कहानी है बेटा, but if lone pair is present in hybridise orbital, second point है बेटा, if lone pair is present in hybridise orbital then its dipole moment is also considered as electron density is not equal, है ना, as electron density is not equal, या आप इसे अनसिमेट्रिकल बोल सकते हो। आप सभी को पता होगा बेटा हमने हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल की शेप कैसे बोली थी, एक लोब बड़ा हो जाता है बेटा, दूसरा लोब छोटा हो जाता है, है ना। तो यहाँ पर सिमेट्रिकल था बेटा, वहाँ पर आपका unsymmetrical. But if lone pair is present in hybridise orbital then it is unsymmetrical, then it is क्या आपका अनसिमेट्रिकल, ठीक है। और तब इसका डाइपोल मोमेंट जो होगा बेटा वो अगेन आपका एक एरो से ही रिप्रेजेंटेड होता है, but away from the atom. क्यों? ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहाँ ज़्यादा है ना बेटा, तो हमेशा एक तरह से बोल सकते हैं बेटा हम लोग ये लेस इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से किसकी तरफ होगा आपका, मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की तरफ। क्या ये मेरी बात आपको समझ में आई है? और इसी में आप चाहें तो तीसरा पॉइंट भी लिख सकते हो बेटा, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट है बेटा एस, है ना, as percent S character increases lone pair moment also increases, as percent S character increases lone pair moment also increases. ऐसा क्यों बेटा? आपको मैं बता चुका हूँ, जैसे जैसे परसेंट एस करेक्टर बढ़ेगा, ठीक है ना, वैसे ये जो लोब की साइज है बेटा ये परसेंट एस करेक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। बैंड रूल में उन्हें समझाया था। एस पी थ्री का ये लोब और बड़ा होगा बेटा, परसेंट एस करेक्टर कम है, ठीक है ना। एस पी टू में थोड़ा छोटा होगा, एस पी में थोड़ा और छोटा होगा। इसीलिए अगर हमसे लोन पेयर मोमेंट का ऑर्डर पूछे बेटा तो एस पी वाले का ज़्यादा होगा एस पी टू से, और sp2 वाले का ज़्यादा होगा किससे, sp3 से। sp वाले का ज़्यादा होगा sp2 से बेटा, और sp2 वाले का ज़्यादा होगा किससे, sp3 से। आई मेरी बात समझ में? ये तीन चीज़ें हमें ध्यान रखना है, ठीक है ना। अब इसमें अब वेक्टर सम की जो मैंने बात करी है बेटा वो बात कर लें, तो ये वेक्टर सम का मीनिंग क्या है बेटा, है ना। मान लीजिए, और यहीं से आपके आगे की कहानी भी जनरेट हो जाएगी। मान लीजिए मेरे पास है ना एक मॉलिक्यूल है बेटा ए बी टू टाइप का, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है बेटा, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है तो इस बॉन्ड का भी कुछ बॉन्ड मोमेंट होगा, मान लीजिए वो म्यू वन है। इस बॉन्ड का भी कुछ बॉन्ड मोमेंट होगा, मान लीजिए वो म्यू टू है, ठीक है। और दोनों के बीच का एंगल है कितना बेटा हमारा थीटा, तो हमारे लिए जो नेट डाइपोल मोमेंट होगा है ना म्यू, वो हो जाएगा बेटा क्या, under root of mu one square plus mu two square plus two mu one mu two cos theta. I hope है ना फिजिक्स मेरे से ज़्यादा आपको आती है बेटा, पहला ही चैप्टर, ठीक है ना। आपको जो इलेवेंथ में आते से ही इनफैक्ट है ना थर्टीन में भी पहले वेक्टर वेक्टर का आइडिया तो दे ही दिया जाता है स्टार्ट में आपको, ट्वेल्थ में भी थोड़ा बहुत आइडिया तो दे ही दिया जाता है बेटा। तो उसमें ये वेक्टर सम की बात हम लोग बार बार करते ही हैं, ये आइडिया तो आप सभी को पता ही होगा कंफर्मली बेटा, ठीक है ना। अब इसमें अगर हम एंगल की बात करें बेटा, यहाँ से देखो हमें पता है जैसे जैसे थीटा बढ़ेगा कॉस थीटा की वैल्यू क्या होती जाती, कम होती जाती। तो थीटा बढ़ने पर कॉस थीटा की वैल्यू कम होती जाती है बेटा, और कॉस थीटा कम होने पर म्यू की वैल्यू क्या होगी आपका, बढ़ेगी कम होगी, म्यू की वैल्यू कम होगी, है ना। बट इसमें ये हमेशा सही नहीं बेटा, है ना, ये हमेशा सही नहीं, क्यों, वो डिपेंड करेगा बेटा कि क्या है, दोनों जो बॉन्ड मोमेंट है वो पॉजिटिव है कि नेगेटिव, क्योंकि बॉन्ड मोमेंट तो पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है ना आपका। अब क्या मीनिंग है पॉजिटिव नेगेटिव का वो मैं अभी आगे समझाऊंगा, बट एक जनरल चीज़ बता रहा हूँ और इसको मैं तीन एंगल्स के रिस्पेक्ट में अभी बता दूं बेटा। अगर थीटा सिक्सटी डिग्री है, ठीक है ना, मान लीजिए हम दोनों बॉन्ड मोमेंट्स को, है ना, हमसे इस तरह की सिचुएशन बना के दे सकता है बेटा, इसलिए हमें पता होना चाहिए। थीटा सिक्सटी डिग्री है, बोल रहा है ये बॉन्ड मोमेंट, इसको इसलिए पहले मैं सी कर देता हूँ, है ना, ठीक नहीं तो आपको कंफ्यूजन हो गया होगा, किसी बच्चे के माइंड में आया ही होगा सर दोनों अगर ए बी ए बी लिखा है तो बॉन्ड मोमेंट कैसे अलग हो गया, एक को सी कर देते बेटा। अब वो बहाने से बोल दे कि अब ये ए बी टू टाइप का कंपाउंड है, अब बताओ, तो आपको कुछ नहीं करना बेटा, फॉर्मूला लगाना है। आई होप फॉर्मूला लगाना सभी को आता होगा। Mu equals to under root of mu square, एक में मैं लिख रहा हूँ बेटा, दूसरे में सीधे अप्लाई करूंगा, प्लस टू म्यू स्क्वायर, ठीक है ना, और कॉस थीटा की वैल्यू कितनी बेटा, वन बाय टू, क्योंकि थीटा सिक्सटी है, कॉस सिक्सटी इज हाफ, तो यहाँ से हमारा mu square plus mu square plus mu square. आगे जेई एडवांस लेवल के क्वेश्चन में हमें इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। मतलब हम लोग बोलेंगे हमारा net dipole moment root three mu है। बट अगर वो बहाने से, है ना, अब मैं डायग्राम वायग्राम नहीं बना रहा हूँ, अगर वो 120 डिग्री दे देता है ये एंगल, तब हमारा जो नेट डायपोल मोमेंट हो जाता है बेटा म्यू, वो म्यू ही हो जाता है। ये म्यू नेट लिखो बेटा, है ना। अब आप बोलोगे सर ये क्या हो गया, आपको भी पता है बेटा, मैं फॉर्मूला नहीं लिख रहा हूँ, mu square plus mu square plus two mu square cos one twenty किसके बराबर होता है बेटा, माइनस हाफ। तो जैसे आपने इसे माइनस हाफ लिखा है तो ये टू टू कैंसिल होके एक म्यू स्क्वायर एक म्यू स्क्वायर क्या हो गया बेटा, उड़ गया। बट अगर ये कहानी बट अगर ये कहानी बेटा 180 डिग्री हो जाती, अगर ये कहानी 180 डिग्री हो जाती तो हमारा म्यू नेट कितना हो जाता है बेटा, जीरो। तो ये एंगल के ऊपर भी डिपेंड करता है, है ना। क्यों? क्योंकि हम सभी को पता है बेटा कॉस 180 है ना, यहाँ पे जीरो म्यू इसलिए हो गया cos 120 is minus half, बाकी तो मैंने फॉर्मूला लगा है, और कॉस 180 है ना, कुछ ज़्यादा ही महान लिख लिया है बेटा, समझ में नहीं आ रहा होगा आपको, तो थोड़ा सा इसको साफ कर देते हैं बेटा। कॉस ऑफ 180 जो होता है वो किसके बराबर होता है बेटा, माइनस वन। तो अगर आप यहाँ रखोगे mu square plus mu square plus two mu square और कॉस 180 माइनस वन, तो आपका नेट खुद ही देख सकते हो आप कितना हो जाएगा बेटा, जीरो। ठीक है, अब यहीं से हम बेटा कंपाउंड की ज्योमेट्री के बारे में पता करते हैं, ठीक है ना। तो जैसे अगर हम बात करते हैं बेटा, तो यहाँ से मैं एक आइडिया दे दूँ। पहले तो हम जो थोड़ी सी बेटा जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप पढ़ते हो, थोड़ा बहुत बात हम भी यहाँ पे करते हैं, ठीक है ना। अगर ऑर्थो आइसोमर होते हैं बेटा, तो ऑर्थो आइसोमर में कितना एंगल होता है, 60, क्योंकि बेंजीन को एक सर्कल की तरह मान लें तो 360 डिग्री का एंगल है बेटा। मेटा आइसोमर की बात करते हो तो एंगल है कितना बेटा, 120 डिग्री, और पैरा आइसोमर की बात करते हो तो एंगल है कितना बेटा, 180 डिग्री। इसलिए भी मैंने ये तीन स्पेसिफिक एंगल बताए। होने को तो कोई भी हो सकता है बेटा, वाटर का भी कर सकते हैं, वाटर में हमें पता है एच ओ एच एंगल जो होता है 104.5 डिग्री, करने को सबका कर सकते हैं। ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट केसेस हैं, मैंने अभी के वो लिखे हैं आपके लिए। क्या ये कहानी समझ में आई सभी को? ठीक है, अब देखिए दो एग्जाम्पल दूं और उसी से हम अपनी एप्लीकेशंस पर आ जाए। पहले पहले बेटा ये unit angle, bond moment, lone pair moment, ये सब कहानियाँ क्लियर होना जरूरी है। मैं बीच बीच में हट भी जाता हूँ बेटा, क्योंकि मैं एकदम हाथी जैसे खड़े हो जाऊँ, हो सकता है आपको कुछ चीज़ें ना दिखती हों, तो मैं थोड़ा थोड़ा बीच में साइड में हो जाता हूँ, आउट ऑफ स्क्रीन हो जाऊँ तो उसका बुरा मत मानना, आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा, यहीं खड़ा हूँ। सी ओ टू की बात करें बेटा, है ना, और पी एच थ्री की बात करें, दो छोटे से बस एग्जाम्पल दे के हम इसके पॉइंट्स लिखें और एप्लीकेशन पहले। सी ओ टू में बेटा अगर हम बात करेंगे तो सी ओ टू में आपका बॉन्ड जो बोले है ना, बॉन्ड जो बोले, बॉन्ड बोल रहा हूँ बेटा, वो पोलर है, क्योंकि सी डबल बॉन्ड ओ है, मतलब ठीक है ना, बॉन्ड पोलर है बेटा, मतलब उसका क्या है बेटा, बॉन्ड मोमेंट तो है, बट अगर हम मॉलिक्यूल की बात करें बेटा तो मॉलिक्यूल आपका नॉन पोलर है, है ना। अब मैं पोलर को पी लिखूँगा बेटा, नॉन पोलर को एनपी, ठीक है। क्यों है बेटा? क्योंकि 180 डिग्री पर हो गए CO2, दोनों बॉन्ड मोमेंट ने एक दूसरे को क्या कर दिया बेटा, कैंसिल आउट कर दिया, जो ऊपर ही है। बट अगर हम PH3 की बात करें बेटा, PH3 में बॉन्ड भी पोलर है, बॉन्ड पोलर है कि नॉन पोलर है बेटा? बॉन्ड नॉन पोलर है। क्यों है ना? आप बोलोगे सर नाइट्रोजन फास्फोरस, फास्फोरस और हाइड्रोजन में तो आप फास्फोरस को माइनस और हाइड्रोजन को प्लस देते हो बेटा, बट अभी हम यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के टर्म्स में बात कर रहे हैं। फास्फोरस की भी 2.1 है बेटा और हाइड्रोजन की भी 2.1। मैंने आपको एक गाने के फॉर्म में याद करवाया था, इफ यू रिमेंबर, फन नकल बियर इश्क पहलवान। पहलवान में फास्फोरस और हाइड्रोजन था, ऑलमोस्ट दोनों की सेम है, बट ये मॉलिक्यूल ओवरऑल पोलर है। मॉलिक्यूल क्यों हो गया पोलर भैया? क्योंकि इस पर इसका नेट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू होती है, हालाँकि वो काफ़ी कम होती है बेटा, but there is some value, ठीक है ना, इसीलिए ये मॉलिक्यूल आपका ओवरऑल क्या हो गया बेटा, पोलर हो गया है। आई मेरी कहानी सभी को समझ में? ठीक है, तो ये हमें छोटा सा ध्यान रखना है। इसी बेसिस पर पहले मैं आपको तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ बेटा, ठीक है ना, ठीक है, वो लिख लो जल्दी से, पहला पॉइंट, ठीक है ना, और फिर उस पर हम, ठीक है ना, आगे एप्लीकेशन चालू करते हैं इसकी। तो पहला पॉइंट लिखना है बेटा, if if no lone pair is present, if no lone pair is present and all surrounding atoms are same, ठीक है ना। पहली कंडीशन है, क्योंकि हमसे पूछता है खूब सारे मॉलिक्यूल्स देख के, आजकल आपको पता भी बेटा जेई में इंटीजर टाइप के क्वेश्चन का यूज़ बढ़ते जा रहा है कि इनमें से कितने मॉलिक्यूल पोलर है, कितने नॉन पोलर है। हम आपको 15 कंपाउंड 10 कंपाउंड लिख के दे दें बेटा पहचानने को, है ना। ऐसे ही क्वेश्चन हम कोटा में इंटीजर टाइप में बनाते भी बेटा, और जेई वाला भी आजकल तो पूछने लगा है। और मजे की तो बात यह है बेटा कि 2010 या 11 में तो उसने एडवांस का पेपर, तब तो खैर जेई मेंस एडवांस अलग अलग नाम ही नहीं था बेटा, उसने 8-10 एलिमेंट देकर बोला था इनमें से कौन कौन है जो non zero negative oxidation number show करते हैं, है ना। जेई मेंस 2020 की मजाक की बात कर लें बेटा, उसने पोटेशियम सुपर ऑक्साइड में पोटेशियम के ऑक्सीडेशन नंबर पूछ ली। अब ये क्वेश्चन अगर हम पूछें ना आपसे टेस्ट में तो अरे सर लेवल ही नहीं क्वेश्चंस का आपके तो। तो यही चीज़ है बेटा कि हम आप चीज़ों को पॉजिटिव वे में लेना ही नहीं चाह रहे हो, आप अगर नेगेटिव वे में लेना चाह रहे हो तो then nobody can do anything, nobody can do anything बेटा। अगर आप पॉजिटिव वे में लेना चाह रहे हो, जेई में आया तो आप उसको तो ना बोलोगे अरे यार पोट पागल हो गया, पोटेशियम सुपर ऑक्साइड में पोटेशियम के ऑक्सीडेशन नंबर, हमें पता है पोटेशियम तो प्लस वन होती है हमेशा, आपने तो वहाँ पे खुश होकर टिक करा होगा जल्दी से, अरे वाह यार 3 नंबर मिल गए, 4 नंबर मिल गए, यहाँ पे आप रोना धोना चालू कर देते हो। तो थिंकिंग जैसी होगी बेटा वैसा रिजल्ट मिलेगा। थिंकिंग को पॉजिटिव रखिए कि जो भी मुझे बताया जा रहा है, जो भी मुझसे पूछा जा रहा है, जो भी मुझे मटेरियल दिया जा रहा है, वो मेरे लिए सब सफिशिएंट है, इसी से मेरा सिलेक्शन होगा। और उसका सबसे बड़ा प्रूफ तो यही है बेटा कि आपके पास जेई मेंस और जेई एडवांस के पिछले 20-25 सालों के क्वेश्चन हम खुद शामिल कर देते हैं, है ना, एटलीस्ट 10-12 साल के तो करते ही है। और आप 40 साल की बुक उठाओ, आप खुद ही देख लो कि टीचर ने सब पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया, ठीक है।
चलिए तो <coughs> मैं ये बोल रहा हूँ, ये जो पॉइंट लिखा रहा हूँ ना बेटा, वो इसलिए लिखा रहा हूँ कि हमसे पूछ लेता है इनमें से कौन से कंपाउंड पोलर है कौन से नॉन पोलर। तो पहला पॉइंट लिखना, if no lone pair is present, no lone pair हो बेटा, and all surrounding atom are same, जिसे इनडायरेक्टली हम लोग सिमेट्रिकल या रेगुलर ज्योमेट्री भी बोल सकते हैं, जिसे हम लोग इनडायरेक्टली बेटा सिमेट्रिकल या रेगुलर ज्योमेट्री भी बोल सकते हैं बेटा, ठीक है ना, ठीक है ना। Then, then molecule, molecule will be non polar. इस तरह का मॉलिक्यूल, इस तरह का मॉलिक्यूल बेटा हमेशा नॉन पोलर होगा। देन मॉलिक्यूल एक्सक्यूज मी बेटा विल बी नॉन पोलर। इस तरह का मॉलिक्यूल हमेशा नॉन पोलर होगा, हमेशा बेटा। जैसे आपके एग्जाम्पल अभी मैंने बोल दिया है ना, सी ओ टू हुआ बेटा, सी एच टू हुआ, बी एफ टू हुआ, बी एफ थ्री हुआ, सी एच फोर हुआ, पी सी एल फाइव हुआ, एस एफ सिक्स हुआ बेटा, ठीक है ना, आई एफ सेवन हुआ। आप जितने चाहे उतने एग्जाम्पल लिख सकते हो बेटा, हमारे लिए तो आठ दस सफिशिएंट है जो मैंने लिख दिए, ठीक है ना। ये सब के सब मॉलिक्यूल्स आपके नॉन पोलर है। अब यहीं से देखो एक जस्टिफाई स्टेट, एक स्टेटमेंट और जस्टिफाई हो सकता कि क्या लोन पेयर होगा, ठीक है ना। चलो पहले अपन लिख लेते हैं जो जो पॉइंट्स मुझे लिखाने, फिर उनको मॉडिफाई करते हैं, क्योंकि ट्रू फॉल्स में हम ऐसे ही मॉडिफाई करते हैं। सेकंड बेटा, इफ मॉलिक्यूल हैज, है ना, सेकंड पॉइंट लिखना, if molecule has V shape triangle, है ना, वी शेप, बेंट शेप और पिरामिडल, है ना। If molecule has V shape, V में मतलब एंगुलर हो गया, बेंट शामिल हो गया, टी शेप और पिरामिडल, ये तीन शेप ध्यान रखना। इफ मॉलिक्यूल हैज या तो वी शेप हो बेटा, ठीक है, या मैंने क्या बोला टी शेप, वी में एंगुलर और बेंट दोनों शामिल हैं बेटा, ठीक है ना, टी शेप हो या पिरामिडल हो, then, then molecule will always be polar, है ना, then molecule will always be क्या बेटा, पोलर। तब इस तरह का मॉलिक्यूल हमेशा ही आपका पोलर होगा। जैसे आप कोई भी एग्जांपल देख लो बेटा, वाटर हो, एस ओ टू हो, है ना, सी एल एफ थ्री हो, टी शेप का, पिरामिडल मतलब एन एच थ्री हो, है ना, एन एच टू माइनस हो, लाइक दिस। कोई भी आप खूब सारे एग्जाम्पल लिख सकते हो। ये सब के सब मॉलिक्यूल आपके जो हैं बेटा पोलर, ठीक है ना। तीसरी, तीसरा पॉइंट बेटा, तीसरा पॉइंट है if central atom has one lone pair then molecule will always be polar. If central atom, if central atom has one lone pair, है ना, वन लोन पेयर, ठीक है ना, अगर if central atom has one lone pair then always polar. अगर एक लोन पेयर है बेटा तो इसके आप जस्टिफिकेशन में एग्जांपल दे सकते हो एस एफ फोर, एक लोन पेयर है, एन एच थ्री है, एक लोन पेयर है बेटा, इनका पोलर होना कंपलसरी है बेटा, है ना। एक्स सी एफ सिक्स है, आई एफ फाइव है, आप कुछ भी दे सकते हो बेटा, है ना। एक्स सी एफ सिक्स है, क्या है बेटा, आई एफ फाइव मैंने ऑलरेडी बोला। अब इसी को मैं जस्टिफाई करा रहा हूँ बेटा कि क्या है ना, मतलब चौथा पॉइंट तो नहीं है बेटा, ट्रू फॉल्स के फॉर्म में हम बात कर सकते हैं। क्या लोन पेयर होना, अगर लोन पेयर है तो क्या हमेशा कंपाउंड पोलर होगा? नहीं बेटा, है ना। एक लोन पेयर है तो वो कंपाउंड तो हमेशा पोलर होगा, कोई भी आप एग्जांपल उठा के देख लो। बट दो लोन पेयर वाला भी नॉन पोलर हो सकता है बेटा। Example is your X C F four, X C F four, दो लोन पेयर है बेटा और ये आपका क्या है बोलो, नॉन पोलर है, क्योंकि चारों फ्लोरीन एक प्लेन में आ गए, एक लोन पेयर ऊपर एक लोन पेयर नीचे। इनफैक्ट मैं इसी में बोल सकता हूँ बेटा X C F five minus भी बोल सकता हूँ, है ना, X C F five minus भी बोल सकता हूँ, ठीक है ना। मैंने माइनस दे के एक पाँच और बढ़ा दिया, ये तो स्क्वायर प्लेनर है बेटा। X C F five minus zero का आठ इलेक्ट्रॉन थे, एक उसको मैंने और दे दिया, नौ करवा दिए, नौ में से पाँच बॉन्ड बना दिए हैं बेटा, चार बचे, ठीक है ना। इसकी स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री और इसकी पेंटागोनल प्लेनर है। अगर लोग मैं मॉलिक्यूलर ज्योमेट्री की बात करूँ, है ना, और अगर इलेक्ट्रॉनिक ज्योमेट्री की बात करोगे तो ये ऑक्टाहेड्रल, ये सब मैं आपको डिफरेंस ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ये पेंटागोनल बाई पिरामिड। तीन लोन पेयर वाला कंपाउंड भी है ना नॉन प्लेनर हो सकता है। ये नहीं कह रहा हूं मैं दो लोन पेयर वाला हमेशा नॉन पोलर होगा, नॉन पोलर होगा, एक वाला तो हमेशा पोलर होगा बेटा, एक वाला तो हमेशा पोलर होगा, दो वाला नॉन पोलर भी हो सकता है बेटा, पोलर भी, ठीक है ना। पोलर वाले एग्जाम्पल हैं आपके पास, एच टू है, दो लोन पेयर है बेटा, बट मैं तो नॉन पोलर की बात कर रहा हूँ कि अगर लोन पेयर है तो मॉलिक्यूल हमेशा नॉन पोलर होगा। ऐसे स्टेटमेंट हम जबरदस्ती बना बना के आपको परेशान करते हैं। तीन लोन पेयर वाला भी नॉन पोलर हो सकता है बेटा, ठीक है ना। आई थ्री माइनस है perfect example, I three minus आपको पता ही है बेटा, है ना। ये आई माइनस है बेटा, ऊपर भी आई नीचे भी आई, और तीनों लोन पेयर ये आपके वेक्टर्स हैं। हमें देखो तीनों लोन पेयर मोमेंट ने एक दूसरे को कैंसिल आउट करा, ऊपर से आई आई ने क्या कर दिया बेटा, कैंसिल कर दिया। क्या मेरी बात सभी को समझ में आ रही है बेटा? ठीक है, इज इट क्लियर और नॉट क्लियर सभी को? चलो।